इमाचल से खाली हो रही राज्यसभा की एक सीट के लिए आज बीजेपी की तरफ से इंदु गोस्वामी ने अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। इंदु का चैन निर्विरोध होना तैम आना जा रहा है क्यूंकि कॉंग्रेस ने अपने विधायकों के अंक गणीत को ध्यान में रखते हुए कोई भी कैंडिडेट नहीं उता रहा है। आज नामांकन भरे जाने का अंतिम दिन है। इस अवसर पर सीएम जैराम ठाकोर बीजेपी अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल सहित कांगडा के सभी मंत्री माजूद थे। प्रदेश नित्रितम का कि उन्होंने एक महिला को सम्मान दिया है। और विल्दुगो स्वामी के रूप में उन्होंने प्रदेश की लाखों-लाखों महिलाओं को सम्मान दिया है। और एक उसके साथ ही एक भारती जत्ता पार्टी के एक कर्मट कारेकर्टा को इसमान दिया है मैं विशेश रूप से धन्यवाद करना चाहूँगी अपने परदेश के मुख्य मंतरी आद्रियोगे श्री जेराम जी का हमारे परदेश के अधेक्ष श्री बिंदल जी का और उनके साथ उनकी समस्त टीम का कि उन्होंने मुझे आशाइरवाद दिया और आज मैं राज्यसभा के लिए अपना नमांकन बत्तर पर दे राज्यसभा के सांसद के रूप में एक सांसद की जो मुण का रहती है उत मुण का को मैं निभाओंगी और परदेश कि प्रदेश सरकार के साथ मिलकर परदेश सरकार के विकास के लिए जो भी सहयोग एक सांसद के रूप में होगा उसको पूरा करने की कोशिश करो अश्या कुछ नहीं है कि रिजाइन के वह भारती जंदा पार्टी की कारे करता हों और पिछले 36 सालों से भारती जंदा निभाने की कोशिश करती रही हूं और आज मेहला मोर्चा की अध्यक्षा के रूप में मैंने परदेश में काम किया है और आज सच मुझ परदेश में इतना ही कहूँगी कि भारती जनता पार्टे ने परदेश के नेतर तबने हमारे मुख्यमंत्री ने हमारे अध्यक्ष ने और केंदरी नेतरितव ने प्रदेश की महिलाओं को एक बहुत बड़ा समान दिया है भारती जन्ता पार्टी हमेशा महिलाओं के लिए बहुत सारी नीतिया निरने एरुजनाय मनाती है और उसी कड़ी में एक कार्यकर्ता को राजे सभा का आज नमांकन भरा है और उसको आशिरबाद दिया है तो मैं पुने समस्त केंदर के नेतर तबका और परदेश के नेतर तबका धन्यवाद करना दो मुझे इस बात की पसंदता है कि शिमाचल तरदेश में जो राजे सभा की सीट ठाली हुई थी उस पर आज नॉमिनेशन की फ्रकिया पूरी हुई है और आज नॉमिनेशन का हंतिम दिन था यह सीट इसके पहले भी महिला के पाप थी और भारती जनता पार्टी के केंद्रियन नेतितों और परदेश नेतितों ने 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 लिया कि फिर से इस सीट पर एक महला कैंडिडेट को हमको भेजना चाहिए और इंदू गोस्वामे जी भार्थी जनता पार्टी के केंदू जी नितितों और प्रदेश नितितों के चर्चा करने के पश्चाथ आज यहां पर परत्याशी के रूप में नॉमिनेशन इन फाइल किया है और मुझे इस बात की पसंता है इंदू जी पार्टी की हमारी बहुत पुरानी कारा करता महिला मोटा की अध्यक्षा रही और इससे पहले जो है वो कमिशन में चेर परसन के नाते में काम किया और उसी तरह से बिविन दायितों का निर्वहन करते हुए राज्यसवा की समुहत्ताफून सीट पर आज इनका नामंकन हुआ है मैं आदनिय पधान मंत्री निरिंदर भाई मोदी जी का हिर्दे की गयरायूं से अभिनंदन करता हूं अँर्वाद करता ओ आधनिये अमकंस जी का धन्यवात करता हूं कि युदा करता हूँ और हमारे लिए सबहhésitez्याइवाद की से हिमाचल परदेश से हमारी भारती जनता पार्टी की राश्टी अजर्थ decision उर्ट जी उनका वी बहुत बहुत धन्यवात करता हूं कि उन सब की आचिरवागते आज इस सीट पर फिर से भारती जनता पार्टी की महिला पत्याशी के नापि नॉमिनेशन के लिए इंदु गोस्वामी जी का नामंकर की प्रक्रिया हमने जो पूरी की है और एक ही नॉमिनेशन अभी तक आया है और हमने विपक्ष से भी इसमें सहोग मांगा है और मुझे इस बात की भी पसंता है कि विपक्ष ने इस बात को स्विकार किया है उनने कहा कि हम नॉमिनेशन नहीं करेंगे मैं इन्दु गोस्वामी जी को बहुत बहुत बदाई देता हूँ और शुब खामने देता हूँ हम सब मिल करके हिमाचल परदेश के विकास के लिए आने वाले सुमय में काम करेंगे और एक यूबा और यूबा होने के साथ साथ में महिला नेश्डी के नाते हिमाचल परदेश में आपने वस्तु से काम किया है उस काम को और मजबूती मिलेगी और साकत मिलेगी और हिमाचल के विकास के लिए सब मिल करके काम करेंगे एक बार फिर से पर्देश के नेतितो यहां हमारे पार्टी के समानी अजक्ष डॉक्टर राजी बिंदर जी और हमारे केंदे नेतितो आदमी मोदी जी आदमी देखुकाशनटा जी हमिश्या जी सबका में इद्दे की गहराईं से बहुत बहुत दन्यवाद करते हुआ आपके स्वास्तिका प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल